भाई जी, जैसे आम जीवन में लोग कुछ गोल सेट करते हैं for next two years, three years, five years, एक vision रखते हैं। आपने भी ऐसा कुछ टारगेट सेट किया हुआ अगले पाँच साल में, तीन साल में हम और कहाँ जाना चाहते हैं? हालांकि brahmakumari विश्व की इस वक्त सबसे बड़ी आध्यात्मिक संस्था है और लोग बहुत बड़ी तादाद में brahmakumari से जुड़ते हैं, शांति का अनुभव करते हैं, लेकिन नेक्स्ट तीन पाँच साल में आप brahmakumari को कहाँ देखते हैं?
सच पूछो तो परम पिता परमात्मा विश्व की हर आत्मा के पिता हैं और उनके ज्ञान पर, उनकी शिक्षाओं पर, उनके धारणाओं पर, उनके मार्गदर्शन पर हर एक का हक है। और उस बात को सामने रखते हुए एक, आप तो एक साल दो साल कह रहे हैं, जितना भी समय होगा इस समय में बाबा के महावाक्य हैं बच्चे, कोई एक आत्मा भी इस ज्ञान से वंचित न रह जाए। हर एक तक ये संदेश पहुंचना चाहिए, चाहे वो किस धर्म का हो, किस भाषा को जानता हो, चाहे किस भी देश का हो, भारतवासी हो, बाहर के किसी देश में रहने वाला हो, ना उनको देश, ना उनको धर्म, ना उनको कोई प्रकार का भी बीच में रुकावट नहीं है। आपने सुना होगा दादी जानकी जी जब लंदन से, लंदन में भी और उसके अलावा कई स्थानों पर इंक्लूडिंग मुस्लिम कंट्रीज, वहाँ पर भी जा कर के वो सेवा करके आई थी और लोगों ने उनकी बातों को बहुत प्यार से सुना भी, सराहा भी।
जी,
और दादी के ऐसा ही कहें जैसे दादी, दादी शब्द ही है, दादी शब्द के दो अक्षर, दादी बड़ी बहन को भी कहते हैं और दादी बड़ी माँ को भी कहते हैं। तो उस हिसाब से दादी जी को सभी ने बहुत चाहा, बहुत प्यार किया।
और वो 104 साल तक सेवा करके गई। तो ये एक बात आज आपके द्वारा मैं ये सारे विश्व को बताना चाहता हूँ कि परम पिता परमात्मा शिव हम सब के, हम सभी आत्माएँ जिनको ये ज्ञान हो जाता है कि हम हर एक आत्मा इंडिविजुअल तो हैं, लेकिन हैं सब एक पिता की अनादि अविनाशी संतान। और उस नाते से हम आपस में भाई भाई हैं। तो वो रिश्ता हमारा अनादि है, अविनाशी है। और उस भावना से जब हम व्यवहार के अंदर आते हैं तो देखा गया है एक दो के प्रति बहुत ऊँची भावनाएँ रहती हैं, एक दो के प्रति बहुत शुभ विचार रहते हैं, एक दो के प्रति कोई भी दुर्भावना नहीं रहती मन में। <coughs> इस बात को हम प्रैक्टिकल में देखते हैं। इस संसार में पराया कोई नज़र नहीं आता, सब अपने ही अपने हैं, अपने ही भाई हैं, अपनी ही बहनें हैं।
भाई जी, आपने हमसे फिर से आज काफ़ी देर तक बात की और आपका ज्ञान भी हमने सुना, आपका संदेश लोगों तक पहुँच ही रहा है। तो दर्शकों, दो तीन बातें बहुत कमाल की भाई जी के साथ चर्चा में आई। जब हमने vision की बात करी तो उनका सिर्फ एक ही कहना था कि जो बाबा का ज्ञान है वो हर एक आत्मा का हक है और दुनिया में कोई भी आत्मा उस ज्ञान से वंचित ना रहे। तो देखिए, vision छोटा बड़ा कैसा भी हो सकता है, लेकिन जब आप बेहद के बाप के पास होते हो तो vision भी बेहद होता है। इस दुनिया की आबादी में कोई भी व्यक्ति परमात्मा के ज्ञान से वंचित ना रहे, इस दृढ़ संकल्प के साथ हमारे परम आदरणीय निर्भय भाई जी और ये brahmakumari संस्थान चला हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात इस पूरी परिचर्चा में सामने आई। और दूसरी बात, आप सेक्रेटरी जनरल हैं brahmakumari के, लेकिन फिर भी उनका ये मानना है कि हर व्यक्ति हमारा भाई है।
जितने भी मनुष्य या तो हमारे भाई हैं या बहनें हैं और सब हमारे हैं, कोई भी पराया नहीं है। अब वो किसी भी देश का हो, जाति का, धर्म का हो, उससे कोई लेना देना नहीं, यदि वो मनुष्य है तो हमारा है। तो इतनी खूबसूरत संस्था, आप ज़रूर अपने नियरेस्ट brahmakumari सेंटर जाएं, वहाँ पे राजयोग meditation का कोर्स करें और माउंट आबू आने की भी तैयारी करें। निर्वैर भाई जी, मेरे को सब माताओं बहनों ने कहा, हमको बहुत सारे मेल आते हैं कि आपकी मुस्कान बहुत आकर्षक है और उनकी तरफ से ये संदेश है।